वो रिवॉल्वर निकाला। रिवॉल्वर निकाल के मुझे एक सेकंड में मुझे ऐसे अटैक किया सर पे और फेस पे। तो एक सेकंड के लिए मैं ब्लैंक हो गई, कुछ समझ में नहीं आया क्या हुआ अचानक। उसके बाद मैंने भी उसको फिर छोड़ा नहीं, एक अलग सा स्ट्रेंथ मेरे बॉडी के अंदर आ गया अपना सेल्फ डिफेंस के लिए। मैंने उसका फेस को प्रेस किया एंड नाक को प्रेस किया ज़ोर से एंड मैंने उसको पुश किया। वो एक बार डोर पे गिरा, फिर वापस उठ के मुझे वापस अटैक करने लग गया। इतने में मैं बहुत ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रही थी, तो मेरी मेड जो किचन में गई थी, जो उनके पास जो एक आदमी था वो मास्क में था, वो मेड को देख के मेड के पास चले गया किचन के अंदर उसको होल्ड करके रखने के लिए। उसके दोनों हाथ होल्ड करके बड़ा एक वन फीट का नाइफ यहाँ लगा के उसको बोला चुपचाप खड़े रहना नहीं तो कट कर दूंगा मैं। वो चुपचाप वहीं किचन में खड़े रही, वो मुझे बचाने नहीं आ सकी बाहर। तो फिर हम लोग फाइट करते करते मैं चाहती थी कि उसको मैं बाहर लेके आऊँ ताकि पब्लिक देखे उसको। हॉल में मैं प्रोटेक्टेड फील नहीं कर रही थी अपने आप को। तो मैंने जैसे कि तैसे उसको बाहर धक्का मारा, तो उसने मुझे धक्का मार के मुझे नीचे गिरा दिया और मेरे ऊपर वो अटैक हो गया। तो उतने में मेरा साउंड जोर जोर से सुन के मेरी बेटी भाग के आई फर्स्ट फ्लोर से, जो सोई हुई थी। वो ट्वेल्थ अभी कंप्लीट करी है बोर्ड, तो वो सोई हुई रहती है दोपहर में। वो सो के नीचे आई और मुझे देखा अचानक, और वो यहाँ पे हैं भाभी मैनो थे इनका नाम, वो मुझे देखे ये कंडीशन में, तो उनसे एकदम भी वो क्या स्ट्रेंथ उनके अंदर भी आया पता नहीं, उस आदमी को उन्होंने पुल किया मेरे ऊपर से, पुल किया, पुल नहीं कर पा रही थी, वो छोटी बच्ची है, तो उसने जैसे कि तैसे उसको पुल किया और मैंने भी वापस एक बैक सपोर्ट लेके उसको धक्का मारा। हम दोनों ने मिलके उसको गिराया तो उसका हेलमेट नीचे गिर गया और उसका मार्क मास्क भी मुंह से हम लोग छीन लिए थे। तो मेरा उसका आई कांटेक्ट हुआ तो उसको भी समझ में आ गया कि भाभी मुझे पहचान ली, क्योंकि ये लड़का 2022 Om Shakti Balaji house deep cleaning, Ranjit manager है इनका, वो बंदे ने इस बंदे को लेके आया था, दस दिन मेरे पूरा डीप क्लीनिंग किया था, वॉल्स और क्लीन किए थे लोग। तो मैंने उसके आईज़ को रीड किया, उसने मुझे लगा कि वो मैडम मुझे पहचान लिए, तो अब उसको रुकना यहाँ पे सेफ नहीं लगा, वो मुझे हाथ से छुड़ा के भागने लगा।
అంటే వాస్తవానికి ఇలాంటి సిచ్యువేషన్స్ ఏమైనా ఎదురైనప్పుడు చా- సాధారణంగా జరిగే పరిస్థితి ఏంటంటే ఇక్కడ నుంచి పారిపోవడమో లేకపోతే తప్పించుకునే ప్రయత్నం అయితే ఎవరైనా చేస్తారు. కానీ మీరు అత్యంత ధైర్య సాహసాలతో వారిని ఎదురు ఎదురు- ఎదిరించారు. అసలు ఈ ఆలోచన ఎలా వచ్చింది అసలు మీకు?
सर मैं फिटनेस में हूँ फिफ्टीन ईयर्स से, मैंने ज़रीर पटेल से कोचिंग की है एक सिक्स सेवन ईयर्स, जो गीतांजलि देवशाला स्कूल में आके मॉर्निंग करते थे एक बैच, हमने वहाँ पे भी गए हैं। उसके बाद मैं वॉव जुम्बा में जाती हूँ, वहाँ फिटनेस करती हूँ फोर फाइव ईयर्स से। सो मैं कंटिन्यूसली फिटनेस में हूँ फोर्टीन फिफ्टीन ईयर्स से। मैंने कार्डियो किक बॉक्सिंग भी सीखी है ज़रीर पटेल सर से।
అంటే ఇద్దరు కూడాను ఎప్పుడైనా మీకు తెలుసా అసలు ఎప్పుడైనా అంటే మీతో పని చేయడం కానీ మీ ఇంట్లో పని చేయడం కానీ ఏమైనా జరిగాయా?
मैं एक हाउस वाइफ हूँ सर, मैंने कभी ऐसा चीज़ एक्सपेक्ट नहीं किया था, पर वो एक इनर स्ट्रेंथ अपने आप आया जो बॉडी के अंदर था हमारे, तो वो हमने अटैक किया उसको, हम अपने सेल्फ डिफेंस के लिए जो कर सकते थे हमने ट्राई किया।
అంటే ఇద్దరు దొంగలు కూడా మీకు తెలిసిన వ్యక్తులేనా?
या एंड वो लड़का जो था वो सुशील था, वो डीप क्लीनिंग के लिए आया था 2022।
Om Shakti Balaji house deep cleaning से। एंड उसने भी ये मुझे रिकग्नाइज़ किया, मैंने भी उसको रिकग्नाइज़ कर लिया और सोचा कि मैडम अब पहचान लिया, अब यहाँ रुकना सेफ नहीं है, तो वो भागने की कोशिश कर रहा था। तो हम उसके तमांचा हाथ से लिए एंड उसको हिट करने लगे हम लोग ज़ोर ज़ोर से। तो दो तीन उसको पीछे भी लगी, हाथ पे लगी, मैंने उसके तीन चार बाइट्स भी किए, फिंगर मेरे मुंह पे आए तो मैंने बहुत ज़ोर से उसको काटा और उसका फेस भी खरोंचा, उसको स्क्रैच किया और बेटी को भी लगा चोट, ये धक्के में इसको चोट लग गया, इधर इधर सब यहाँ पे सब।
ఇది మొత్తానికి తల్లితో పాటు కూతురు కూడాను ఇటు దొంగలతో ప్రతిఘటించింది. ఆమెతో కూడా ఒకసారి మాట్లాడదాం. అసలు చెప్పండి, అసలు ఏం జరిగింది అసలు నిన్నంతా?
अ, वो टाइम पर वन थर्टी हो रहा था, वन फिफ्टीन उस टाइम पे मैं सो रही थी, तो अचानक मैंने जब आवाज़ सुनी मैं भाग के नीचे आई एंड मेरी माँ को ऐसे हालत में देखा कि कोई आदमी उनको मार रहा था, ऐसे दबोच रहा था। तो मैं जाते की जितनी स्ट्रेंथ थी मेरे अंदर वो आदमी को गिराने की कोशिश करी एंड जब हेलमेट निकला उसका ऐसे धक्का मुक्की में उसका चेहरा देखा एंड रियलाइज़ हुआ कि अरे इसको पहले देखा है। तो वैसे करते करते हम तो ट्राई कर रहे थे कि उसको यहाँ पे बिठाए ताकि पुलिस जब आएगी वो उसको ले पाएगी, पर वो भाग गया उससे पहले। एंड दूसरा जो आदमी था मेरे को पता नहीं वो अंदर था।